नमस्कार भाईयों और वैनों मेरा नाम है सिधार और आप देख रहे हैं डिजिटल आइप क्या आप विंडोज 10 में एज व्राउजर का डिफल्ट सर्च इंजिन बिंग को चेंज करके गूगुल रखना चाहते हैं तो बने रहे हैं मेरे साथ पहले एज ब्राउजर को ऊपेन किजिए यह है एज ब्राउज़र का इंटरुपेस करता हूं करता हूं चले इंडिया da लेखिए एक खुल गया और यहां दिखें सर्च बॉक्स पर ध्यान देखें लेख यहां सेट में लोगो भी है मतलब मैं कुछ भी सर्च करूं यह बाइड पर बीमें सर्च कर रहा है तो अगर मुझे इसको चेंज करना है तो क्या करना होगा मुझे यहां राइट सेट टॉप में देखिए इस तीन डॉट है यहां पर क्लिक किजिए उसके बाद नीचे जाएए सेटिंग्स सेटिंग्स में जाने के बाद पूरा फिर से नीचे आएए देखें यहां पर नीचे option है change search engine यहां पर क्लिक किजिए यहां पर अभी मुझे बोल रहा है choose one यहां पर only मेरे पास जो है go a bean यह है by default और अभी मुझे दूसरा कोई search engine यहां पर दिखाई नहीं दे रहा है तो मुझे करना क्या है आपको यहां एक new tab खुलिए यहां address box में लिखिए यह देखिए गूगल खुल गया देखिए आज गूगल मना रहा है अनिवर्सरी अप डिटर्मिनेशन अप देश्पीड अप्लाइट उसलिए इसका आज लोगो जो है वह तोड़ा चेंज है ठीक है यह आप आप आड्रेस बोक्स पर देख सेथे हैं गूगल डॉट को निचे सेक्टिंग्स सेक्टिंग्स का फिर से नीचे जाएए आड्बांस से टिंग्स क्लिक किजिए थिशर्च नीचे आईए यहां पर देखिए मिलेगा jonY दिश 어우omated ऑरे बीम यहां पर और हवार्च्ण है यूज करना है तो पहले आपको उसको एक बार उसको open करना चाहिए इस ब्राउजर में वह उसको automatic detect करके आपको यहां पर show कर देगा तो चलिए इस Google search engine के उपर क्लिक किजिए और यहां नीचे set as default करते हैं यहां यहां पर google हो गया by default आपको फिर से बिंग जाए या विंग के उपर क्लिक कर सकते हैं आपको जैसे माची तो चलिए एक बार test करके देख लेते हैं मैं यहां से खुला इसको और यहां पर मैं search करते हैं इंडिया फिर से देखें इस बार यह जो खुला है देखें आडर्स बॉक्स में google.co.in slash search और यहां गूगल का लोगो भी है अभी मैं कुछ भी search करूँ यह by default गूगल पर ही search करेगा मैं यहां आपको एज ब्राउजर का और एक फिचर के बारे में बता रहा हूं दिखिए यहां पर आप फिर से होई more पर जाए और फिर से settings में जाने के बाद यहां दूसरा option टॉप से दूसरा option open microsoft edge width यहां है name tab page यहां पर क्लिक किजिए और यहां पर option है दिखिए चौता option a specific page और pages यहां पर क्लिक किजिए यहां पर आपको मांगेगा enter a URL हमें क्या करना है यहां पर google का URL देना है तो लिखिए यहां पर http colon forward slash forward slash www.googlp.co.in google.co.in इतने बाद यहां right side पर save का option है यह save हो गया यहां पर edit का भी option है आपको गर इसको delete करना तो delete का भी option है new page चाहिए तो यहां पर add new page का भी option है तो इस बार क्या हुआ यह देखिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसको like करें और अगर आपका Windows 10 के related कुछ queries है तो नीचे comment box में लिखके मुझे पोच सकते हैं और मेरे चैनल digital like को जल से subscribe कर ले क्यूंकि मैं आप सब अभी के लिए इसी टाइपके video लाता रहता हूं